उसके लिए क्या सोचा होगा या पार्टी हाईकमांड के नॉलेज में होगा। बड़ी पार्टी है, परिवारों की पार्टी नहीं है। विचार के लिए हम लोग लड़ने वाले हैं, कार्यकर्ता हैं हम लोग। पार्टी में लोग आते हैं बाहर से तो उनके लिए जब मेहमान घर में आता है तो नई चादर बिछाई जाती है। परिवार के लोग पुरानी पे सोते हैं, आज मेहमान आया है, तो इसीलिए परिवार के लोगों को मजबूत दिल करके मान सम्मान को ध्यान में कभी कभी मेहमान के लिए सफेद चादर बिछानी पड़ती है। अभी साफ शुद्ध बिछा दो उनके लिए जी, ये मेहमान है, हम तो घर के लोग हैं, घर की इज्जत रखनी है, घर के विचार को आगे बढ़ाना है, घर के मान सम्मान को बढ़ा, उसके लिए काम करना है, हम उसके लिए काम करने वाले लोग हैं।
Lok Sabha चुनावों के लिए BJP उम्मीदवारों की पहली लिस्ट जारी होने के साथ ही कई नेताओं को झटका लगा है। उनमें से एक है Ramesh Bidhuri. वो दक्षिणी दिल्ली सीट से Lok Sabha सांसद थे, लेकिन आने वाले चुनावों में उनका टिकट कट गया है। BJP ने इस बार इस सीट से Ramesh Bidhuri के गांव के ही रामवीर सिंह बिधूड़ी को टिकट दिया है। अब Ramesh Bidhuri ने खुद को BJP का फैमिली मेंबर और रामवीर को मेहमान बताया है। तीन मार्च को मीडिया के साथ बातचीत में टिकट कटने को लेकर Ramesh Bidhuri ने कहा कि BJP बड़ी पार्टी है, परिवारों की पार्टी नहीं है। हम लोग विचार के लिए लड़ने वाले हैं, हम लोग कार्यकर्ता हैं। पार्टी में जब कोई बाहर से आता है तो वो मेहमान की तरह होते हैं। जब मेहमान घर में आता है तो उनके लिए नई साफ चादर बिछाई जाती है। परिवार के लोग पुरानी चादर पर सोते हैं, आज मेहमान आया है। Ramesh Bidhuri ने आगे कहा कि परिवार के लोगों को मजबूत दिल करके मान सम्मान ध्यान में रखना पड़ता है। हम तो घर के लोग हैं, घर की इज्जत रखनी है, घर के विचार को आगे बढ़ाना है, उसके लिए काम करना है, हम उसके लिए काम करने वाले लोग हैं। दक्षिणी दिल्ली सीट से Ramesh Bidhuri का टिकट क्यों कटा, इस सवाल के जवाब में नए उम्मीदवार बने रामवीर Bidhuri ने आज तक से कहा कि BJP की लीडरशिप सोच विचार कर जो भी फैसला करती है, पार्टी के सभी कार्यकर्ता उसका सम्मान करते हैं। Ramesh Bidhuri ने तीन बार Lok Sabha चुनाव लड़ा है, हम हमेशा उनके साथ खड़े रहे हैं। हम दोनों एक ही गांव से आते हैं, मेरी उनके घर से महज पचास मीटर की दूरी है। मेरी उनसे फ़ोन पर बात हुई है, उन्होंने कहा है कि मैं आपका भरपूर सहयोग करूंगा, मैं उनके घर जाकर मुलाकात करूंगा। Ramesh Bidhuri पिछले दिनों अपने विवादित बयानों को लेकर चर्चा में रहे थे। पिछले साल इक्कीस सितंबर को Ramesh Bidhuri ने Lok Sabha में बसपा के सांसद दानिश अली के खिलाफ सांप्रदायिक बयान दिया था। Bidhuri काफ़ी देर तक दानिश अली के खिलाफ सांप्रदायिक बयानबाजी और गाली गलौज करते नजर आए थे। उन्होंने इतनी शर्मनाक बात कही कि हम आपको ना वो बता सकते हैं ना ही सुना सकते हैं। घटना का वीडियो लेकिन सोशल मीडिया पर वायरल हो गया था। इसके बाद विपक्ष के नेताओं ने Bidhuri के खिलाफ तुरंत कार्रवाई की मांग की थी। कई नेताओं ने Bidhuri के वीडियो को शेयर करके प्रधानमंत्री पर भी सवाल उठाए थे। इस मामले में रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने Lok Sabha के अंदर माफी भी मांगी थी। इस पूरी खबर पर आपकी क्या राय है, हमें कमेंट करके बताइए। आपके लिए तमाम जानकारी लेकर आई थी हमारी साथी ज्योति। मेरा नाम है विकास वर्मा। देखते रहिए The Lallantop. शुक्रिया।